दोस्तों, एक सूरज आसमान में चढ़ता है, आम सूरज, सारी की सारी धरती के लिए सांझे का सूरज, जिसकी रोशनी में धरती पर सब कुछ दिखाई देता है, सब कुछ जन्म लेता है, उसकी तपिश में सब कुछ फलता है, फूलता है। <laughs> लेकिन एक सूरज, सिर्फ और सिर्फ एक सूरज धरती पर भी उगता है। ख़ास सूरज, सिर्फ एक ख़ास मन की धरती के लिए, खुद के लिए, सारे का सारा। इससे एक बात रिश्ता बन जाती है, एक ख्याल, एक तख्लीक, एक सपना, एक ख्वाब और एक हकीकत। इस सूरज की शक्ल भी इंसान की तरह होती है और इंसान की कई शक्लों की तरह इसकी भी कई शक्लें हो सकती हैं। आमतौर पर ये जो सूरज होता है ना, ये एक ही धरती के लिए होता है, लेकिन कभी-कभी आसमान के सूरज की तरह वो आम भी हो जाता है सबके लिए। जब ये देवता या पैगंबर के रूप में आता है, उसकी शक्ल में आता है। और Imroz ने इस सूरज को पहली बार एक लेखिका की शक्ल में देखा था, एक शायरा की शक्ल में देखा था और उसे अपना दोस्त बना दिया। एक औरत की शक्ल में, एक दोस्त की शक्ल में, एक आर्टिस्ट की शक्ल में और एक महबूबा की शक्ल में। और जानते हो वो औरत कौन थी? Imroz की अमृता प्रीतम।